दोस्तों नमस्कार, इलेक्ट्रिकल लर्न यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो के अंदर हम एलटी मोटर के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि एलटी मोटर को किस तरीके से टेस्ट किया जाता है। जैसा कि फ्रेंड, जिस भी एलटी मोटर को हमें इंस्टॉल करना होता है या फिर एलटी मोटर के अंदर कोई प्रॉब्लम आती है तो उस एलटी मोटर को हमें check करना होता है। motor को check करने के लिए हमें मल्टीमीटर और मेगर का यूज करना होता है। मल्टीमीटर के द्वारा हमें motor की वाइंडिंग का इंटरनल रेजिस्टेंस पता करना होता है। उसके साथ ही मेगर के द्वारा हमें motor की वाइंडिंग का आईआर वैल्यू पता करना होता है। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने साढ़े सात किलो वाट की एक motor ली है। इस motor की हम आईआर वैल्यू और रेजिस्टेंस check करेंगे। जैसा कि यहाँ पर जो motor है इसके अंदर छः टर्मिनल्स हैं और इन छः टर्मिनल्स को डेल्टा में कनेक्ट किया गया है। motor को प्रॉपर तरीके से check करने के लिए यहाँ पर जो कनेक्शन के अंदर लिंक लगे हुए हैं, इन लिंक को हमें निकालना होगा। तो यहाँ कनेक्शन के ऊपर जो नट बोल्ट हैं और जो लिंक हैं इन्हें हम निकाल लेंगे। अभी यहाँ पर motor के छहों टर्मिनल्स को हमने अलग-अलग कर लिया है। अब इन टर्मिनल्स को हम इन्हीं बोल्ट के ऊपर वापस से टाइट कर लेंगे। टाइट करने के लिए हम जिस भी नट और जिस भी वाशर का यूज करेंगे वह वाशर पूरी तरीके से साफ़ सुथरा होना चाहिए। साथ ही उस वाशर या फिर नट के ऊपर किसी भी तरह का करोजन नहीं होना चाहिए। यदि वह प्लेट साफ़ नहीं है या फिर करोजन है उसके ऊपर, तो हमारी जो रेजिस्टेंस वैल्यू है वो अनबैलेंस आएगी और हम पता नहीं कर पाएंगे कि प्रॉब्लम motor की वाइंडिंग में है या फिर कहीं और। तो उसके लिए हमें इसके ऊपर की प्लेट को साफ़ कर लेना चाहिए, उसके साथ ही बोल्ट को भी साफ़ करके लगाना चाहिए। उसके साथ ही इन टर्मिनल्स को हमें नट के द्वारा अच्छी तरीके से टाइट कर लेना चाहिए। यदि हम इसे लूज छोड़ देंगे या फिर इसके अंदर जो वायर है वो लूज होगा तो उस कंडीशन के अंदर भी हमारी रेजिस्टेंस वैल्यू और आईआर वैल्यू सही नहीं आएगी। अब यहाँ पर हमने मेगर ले लिया है। जितने भी मेगर आते हैं सभी मेगर के अंदर यही फंक्शन होता है। जैसा कि यहाँ पर जो motor है उस motor का वोल्टेज 415 है, तो यहाँ पर हम इस motor को 500 वोल्ट वाले मेगर से check करेंगे। तो यहाँ पर हमने मेगर का जो नोब है उसे 500 वोल्ट पे कर लिया है। अब जो मेगर है सबसे पहले हम उसे check करेंगे। मेगर को check करना बहुत ही ज़रूरी होता है। यदि मेगर ख़राब है तो हम motor को सही ढंग से check नहीं कर पाएंगे, इसलिए जब भी motor को check करें उससे पहले हमें मेगर को check करना ज़रूरी होता है। मेगर को check करने के लिए हमें मेगर के जो ब्लैक और रेड वाले टर्मिनल हैं उन्हें आपस में टच करना होगा। टच करने के बाद टेस्ट वाला बटन हमें पुश करना होगा। तो आप देख सकते हैं मेगर के अंदर जीरो जीरो वैल्यू आनी चाहिए। यदि मेगर के अंदर जीरो वैल्यू नहीं आती है तो हम मेगर को सही नहीं मान सकते हैं। उसके साथ ही यदि हम इन दोनों टर्मिनल्स को दूर रखेंगे तो मेगर के अंदर ओ एल की वैल्यू आनी चाहिए, यानी मेगर हमारा ओपन लाइन दिखाना चाहिए। अब हम मेगर के द्वारा इस motor को check करेंगे। तो सबसे पहले हम फेस टू अर्थ check करेंगे। तो यहाँ पर मेगर के अंदर वाला जो ब्लैक लीड है उस ब्लैक लीड को हम motor के किसी भी पॉइंट पर लगाएंगे, जहाँ से प्रॉपर अर्थ मिल सके वहाँ पर हम इस लीड को लगाएंगे। उसके बाद जो रेड वाली लीड है उसे भी हम अर्थिंग के रेस्पेक्ट में check करेंगे।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने ब्लैक वाली लीड को इस तरफ लगा रखा है और रेड वाली लीड को इस तरफ हमने टच किया। तो आप देख सकते हैं मेगर के अंदर जीरो जीरो वैल्यू आ रही है, यानी प्रॉपर अर्थ मिल रहा है। ऐसा हम इसलिए करते हैं ताकि हमें पता चल जाए कि मेगर की जो ब्लैक वाली लीड है वह प्रॉपर तरीके से अर्थ से कनेक्टेड है कि नहीं है। यदि इन दोनों के बीच में वैल्यू जीरो नहीं आती है तो हमें पता चल जाएगा कि हमारी जो ब्लैक वाली लीड है वो अर्थ से प्रॉपर कनेक्टेड नहीं है और इस कारण कंटिन्यूटी नहीं आ रही है। और उस केस में हम motor की वाइंडिंग को अर्थ के रेस्पेक्ट में check करेंगे तो उसकी वैल्यू भी सही नहीं आएगी। अब यहाँ पर हम फेस टू अर्थ check करेंगे। तो फेस टू अर्थ check करने के लिए ब्लैक वाली लीड को हम यहीं पर लगे रहने देंगे और जो रेड वाली लीड है उसको हम प्रत्येक टर्मिनल पर लगाकर देखेंगे। अब यहाँ पर जो रेड वाली लीड है उसे हम ब्लू वाले टर्मिनल पर लगाएंगे। तो आप देख सकते हैं मेगर के अंदर 32 मेगा ओम वैल्यू आ रही है और यह वैल्यू धीरे धीरे बढ़ रही है। इसका मतलब है कि motor की जो ब्लू वाली वाइंडिंग है वो बिल्कुल सही है और यहाँ पर जो वैल्यू बढ़ रही है उसका मतलब है कि motor के अंदर कुछ मॉइस्चर हो सकता है। और जब हम motor के अंदर वोल्टेज प्रोवाइड करते हैं यानी मेगर करते हैं तो motor के अंदर कुछ वोल्टेज आता है। उस वोल्टेज की वजह से motor के अंदर का जो मॉइस्चर है वो निकलने लगता है और इस वजह से वैल्यू बढ़ती है। इसी प्रकार दूसरी वाली जो वाइंडिंग है जिस पर येलो टर्मिनल्स हैं उसको हम check कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इस वाली वाइंडिंग की जो वैल्यू है वह भी 16 मेगा ओम के लगभग आ रही है और यह वैल्यू धीरे धीरे बढ़ रही है। इसका मतलब है कि इस motor की ये वाली वाइंडिंग भी सही है और इसकी वैल्यू भी धीरे धीरे बढ़ रही है। इसका मतलब है कि इस वाली वाइंडिंग के अंदर भी मॉइस्चर चला गया है। और यदि इस motor को हम थोड़ी देर हीटअप करेंगे या फिर ओवन में रखेंगे या फिर बाहर से हॉट ब्लोवर से गर्म करेंगे तो इसके अंदर का मॉइस्चर निकल जाएगा और इस motor की जो मेगर वैल्यू है वो अच्छी तरीके से आने लगेगी। अब तीसरी वाली जो वाइंडिंग है उसको भी हम check कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं इस वाली वाइंडिंग की जो वैल्यू है वह 1.6 मेगा ओम आ रही है और यह वैल्यू धीरे धीरे बढ़ रही है। इसका मतलब है कि इस वाली वाइंडिंग के अंदर भी मॉइस्चर चला गया है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि इस motor को थोड़ा सा हीटअप करने की ज़रूरत है ताकि इसकी वैल्यू प्रॉपर तरीके से आ जाए। हीटअप करने का मतलब है कि इस motor के अंदर जो मॉइस्चर है उस मॉइस्चर को हमें हॉट गन से या फिर motor को हीट करके या फिर ओवन में रख के निकालना होगा। और जब हम ऐसा करेंगे तो उस कंडीशन में इस motor की जो मेगर वैल्यू है वह ज़्यादा आ जाएगी। अभी मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा कि इस motor की मिनिमम मेगर वैल्यू कितनी होनी चाहिए। उसके लिए आपको इस video के लास्ट तक बने रहना होगा। अब हम देख लेते हैं फेस टू फेस motor की वैल्यू किस तरीके से check करी जाती है। अभी हमने फेस टू अर्थ check किया, अब हम फेस टू फेस check कर लेते हैं। फेस टू फेस check करने के लिए हमें मेगर की एक लीड को motor के किसी भी एक टर्मिनल पर लगाना होगा। जैसा कि हमने मेगर की ब्लैक वाली लीड को motor के ब्लू वाले टर्मिनल पर लगा दिया है। अब motor के इस तरफ वाले जो तीनों टर्मिनल हैं इस पे हम मेगर की रेड वाली लीड को लगा के check करेंगे। तो अब हम रेड वाले टर्मिनल पर रेड वाली लीड को लगाएंगे। आप देख सकते हैं रेड वाला टर्मिनल्स और ब्लू वाला जो वाइंडिंग है उन दोनों के बीच में 1419 मेगा ओम वैल्यू आ रही है। अब हम येलो वाले टर्मिनल पर रेड वाली लीड को लगाएंगे तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं 2000 मेगा ओम से ज़्यादा वैल्यू आ रही है।
इसका मतलब है कि इस motor की रेड वाली वाइंडिंग और येलो वाली वाइंडिंग ब्लू वाली वाइंडिंग के साथ शॉर्ट नहीं है और शॉर्ट होनी भी नहीं चाहिए। और इस तरफ जो ब्लू वाली वाइंडिंग है उस पर हम रेड वाली लीड को लगाएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर जीरो वैल्यू दिखा रहा है। जैसा कि आपको पता होना चाहिए कि 3 फेज motor के अंदर तीन वाइंडिंग होती है और ये तीनों वाइंडिंग एक सिरे से निकलकर दूसरे सिरे से बाहर की तरफ आती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ब्लू वाला टर्मिनल इस सिरे से निकला है और यहाँ लास्ट वाले सिरे पर आकर जुड़ गया है, इसीलिए इन दोनों के बीच में जीरो वैल्यू आ रही है। अब हम मेगर की ब्लैक वाली लीड को motor के रेड वाले टर्मिनल पर लगा देंगे और यहाँ पर मेगर की जो रेड वाली लीड है इसको हम सामने वाले टर्मिनल पर लगाकर check करेंगे। तो आप देख सकते हैं मेगर के अंदर जीरो जीरो वैल्यू आ रही है। इसका मतलब है कि यह एक ही वाइंडिंग है और यह motor के एक सिरे से गई है अंदर और दूसरे सिरे से बाहर निकल गई है। इसी प्रकार हम येलो वाले टर्मिनल और रेड वाले टर्मिनल के बीच भी मेगर वैल्यू check कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इन दोनों के बीच 1700 मेगा ओम वैल्यू आ रही है। इसी प्रकार तीसरी वाली वाइंडिंग के साथ भी इस वाली वाइंडिंग को check कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इसके साथ भी 1000 मेगा ओम से ज़्यादा वैल्यू आ रही है। इसी प्रकार जो येलो वाली वाइंडिंग है उस पर हम ब्लैक वाले टर्मिनल को लगा देंगे और दूसरी तरफ वाले टर्मिनल के साथ इसकी भी वैल्यू check करेंगे। तो आप देख सकते हैं येलो टर्मिनल और रेड वाले टर्मिनल्स के बीच में 1000 से ज़्यादा मेगा ओम वैल्यू आ रही है। इसी प्रकार येलो टर्मिनल्स और येलो टर्मिनल के बीच जीरो मेगा ओम वैल्यू आ रही है और तीसरा वाला जो टर्मिनल है उसके बीच में 1500 मेगा ओम से ज़्यादा वैल्यू आ रही है। इसका मतलब है कि यह motor बिल्कुल सही है। ये सब करने के बाद एक और पैरामीटर होता है जो हमें motor के अंदर check करना होता है। वह पैरामीटर भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उस पैरामीटर के बिना यदि हम motor को चलाएंगे तो motor के अंदर कुछ भी हो सकता है, motor की वाइंडिंग शॉर्ट हो सकती है या फिर motor की वाइंडिंग अर्थ भी हो सकती है। तो वो वाला पैरामीटर क्या है वो भी हम देख लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं मेगर को हमने रेजिस्टेंस पे कर लिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं रेजिस्टेंस और कंटिन्यूटी वाला ऑप्शन दिया गया है। इस पर हमने मेगर की नोब को कर लिया है। अब हम प्रत्येक वाइंडिंग का रेजिस्टेंस check करेंगे। रेजिस्टेंस से हमें पता चलता है कि motor की जो वाइंडिंग है वह कहीं से शॉर्ट या ओपन तो नहीं हो गई है। जैसा कि motor के अंदर वाइंडिंग के बहुत सारे टर्न्स होते हैं, यदि वह टर्न आपस में कहीं पर शॉर्ट हो जाए तो उस कंडीशन के अंदर मेगर वैल्यू यानी आईआर वैल्यू तो सही आएगी, लेकिन रेजिस्टेंस वैल्यू अनबैलेंस आएगी। तो यहाँ पर motor की प्रत्येक वाइंडिंग का रेजिस्टेंस भी check करना होता है और तीनों वाइंडिंग का रेजिस्टेंस जो है वह सेम आना चाहिए। रेजिस्टेंस check करने के लिए आप मल्टीमीटर का यूज भी कर सकते हैं। हमारे पास जो मेगर है इसके अंदर रेजिस्टेंस check करने का ऑप्शन दिया गया है, लेकिन काफ़ी सारे मेगर में रेजिस्टेंस check करने का ऑप्शन नहीं होता है।
रेजिस्टेंस check करने के लिए हम मेगर की ब्लैक वाली लीड को येलो टर्मिनल पर लगा देंगे और दूसरी तरफ वाले जो येलो टर्मिनल है उस पर हम रेड वाली लीड को लगाएंगे और इन दोनों के बीच का जो रेजिस्टेंस है वह टू ओम के लगभग आ रहा है। अब जो रेड वाला टर्मिनल है उस पर भी हम रेजिस्टेंस check कर लेते हैं। आप देख सकते हैं इस पर भी two point zero five ohm resistance आ रहा है। इसी प्रकार तीसरी वाली जो टर्मिनल है उस पर भी हम रेजिस्टेंस check कर लेंगे। आप देख सकते हैं इस पर भी जो रेजिस्टेंस है वह 2.06 ओम आ रहा है। जैसा कि इन तीनों वाइंडिंग का जो रेजिस्टेंस है वह लगभग बराबर आना चाहिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं तीनों का जो रेजिस्टेंस है वह 2 ओम के लगभग आ रहा है और यह रेजिस्टेंस प्लस माइनस टेन परसेंट ऊपर नीचे हो सकता है। अब हम देख लेते हैं कि एलटी मोटर के अंदर मिनिमम मेगर वैल्यू कितनी आनी चाहिए। जैसा कि ये जो motor है यह थ्री फेज की है और 415 वोल्ट पावर सप्लाई से चालू होती है।
तो यहाँ पर मिनिमम मेगर वैल्यू के लिए एक फॉर्मूला दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं R is equal to K V plus one, यानी motor जिस वोल्टेज पे रन होती है उस वोल्टेज को हम के वी में कन्वर्ट करेंगे और उसके अंदर वन को ऐड करेंगे। यानी यदि motor 415 वोल्ट पे रन होती है तो इसे के वी में कन्वर्ट करने के लिए हम 1000 से डिवाइड करेंगे। तो आप देख सकते हैं 0.415 के वी हो जाता है और 0.415 के वी के अंदर हम 1 को ऐड करेंगे तो आप देख सकते हैं 1.415 वैल्यू आती है। यानी किसी भी एलटी मोटर जिसकी वोल्टेज रेटिंग 415 वोल्ट है तो उसकी मिनिमम मेगर वैल्यू 1.5 मेगा ओम आनी चाहिए। और यदि 1.5 मेगा ओम से वैल्यू कम आती है तो उस motor की हमें ओवरहॉलिंग करनी होगी और यदि ज़्यादा प्रॉब्लम है तो उसको रिमाइंड करना भी पड़ सकता है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से आप समझ गए होंगे कि एलटी मोटर को कैसे check किया जाता है, check करते वक्त किन किन चीज़ों को ध्यान में रखा जाता है, उसके साथ ही मिनिमम मेगर वैल्यू कितनी होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और इस वीडियो से आपको सीखने को कुछ मिला हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को शेयर करना ना भूलिए। Thank you दोस्तों, thank you so much for watching my video, thank you, thank you so much. जय हिंद, जय भारत।